Welcome in Dream High Academy. Dream High Academy में आपका स्वागत है। JKSSB class fourth result निकलने के साथ ही अब ये सवाल लगातार जो है स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं और कल ही JKSSB ने कहा कि हम लोग अब Document Verification यानी shortlist करेंगे स्टूडेंट्स को, और जो ही shortlist करेंगे तो स्टूडेंट्स के मन में ये क्वेश्चन जो है लगातार कमेंट सेक्शंस में आ रहे हैं, what about Graduates, क्या Graduates को Document Verification के लिए shortlist किया जाएगा। यहाँ पे इतना मैं कहूँगा कि Graduates के बारे में क्या चीज़ें हो सकती है वो JKSSB को पता है, वो रिक्रूटमेंट एजेंसीज़ को पता है, उसके बारे में हम डिस्कस नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पे ये जो चीज़ें हैं उसके बारे में मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ, क्या Graduates को Document Verification के लिए shortlist किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। जी हाँ, उससे पहले हमने एक वीडियो बनाया जो कि वीडियो था रिलेटेड कि आप जो है वो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको साथ रखने हैं फॉर Document Verification के लिए, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो आप जाके देख सकते हो। उसके साथ साथ ये भी हमने वीडियो बनाया है कितने कैंडिडेट्स को जो है वो Document Verification के लिए बुलाया जाएगा, वो भी उसकी भी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके देख सकते हो और आपको वहाँ पे जानकारी मिलेगी कि किस तरह से डॉक्यूमेंट्स आपको बनाने हैं और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको बनाने होंगे। यहाँ पे एक क्वेश्चन यही है कि क्या Document Verification के लिए जो है वो shortlist किया जाएगा, अ, Graduates को कि नहीं। एक बार फिर मैं कहूँगा कि ये अथॉरिटी ना हमारे किसी भी यूट्यूबर के पास अथॉरिटी नहीं होती है बोलने की, हाँ वही बोल सकता है जो ऑलरेडी मेंशन्ड है रूल में, जो ऑलरेडी नोटिफिकेशन में मेंशन है। जैसे यहाँ पे भी JKSSB ने पहले ही नोटिफिकेशन में ये तय करके रखा था कि क्या उन्हें वो बुला सकते हैं Graduates को या क्या करना है उन्हें, यहाँ पे उन्होंने एलिजिबिलिटी के बारे में बताया है। चलिए पहले डिटेल में हम पढ़ लेते हैं, डिटेल में हम जानने की कोशिश कर लेते हैं। इस चीज़ को आप यहाँ पे गौर से ज़रा देख लीजिएगा। The board will not undertake detailed scrut-, uh, scrut-, scrutiny of applications for the eligibility and other aspects at the time of written examination. यहाँ पे कहा जाता है जो स्क्रूटनी होगी एप्लीकेशंस की और एलिजिबिलिटी की and other aspects at the time of written examination नहीं होगी। जब आप रिटन एग्जामिनेशन देते हो तब ये नहीं होगी। आगे देख लीजिएगा। And therefore candidature will be accepted provisionally. हर एक का कैंडिडेचर जो है वो एक्सेप्ट किया जाएगा provisionally. The candidates are advised, advised to go through the requirements of educational qualification, age, etc. and satisfy themselves it. और उनको कहा जाता है कि आप लोग जो है वो इस नोटिफिकेशन के थ्रू जाइएगा, इस एडवर्टीजमेंट के थ्रू जाइएगा और यहाँ पे अपने आप को पहले सेटिस्फाई कर लीजिएगा, are you eligible for this post, आप एज के एतबार से, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के एतबार से, और अपने आप को सेटिस्फाई कर लीजिएगा। यहाँ पे copies of supporting documents will be sought at the time of Document Verification. आपने जब Document Verification करी आपको जो है वो कुछ कॉपीज साथ रखनी होंगी Document Verification के लिए। यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है, when scrutiny is undertaken, if any claim made in the application is not found substantiated, और यहाँ पे आप किया क्या जाएगा, कहा जाता है the candidature will be cancelled and the board board will board decision will be the final and binding. आपको कहा जाता है ज्यों ही आप जो है Document Verification के लिए आओगे और जब बोर्ड जो है वो डिसीजन लेगा, अगर आप लोग उस डिसीजन के सामने नहीं थे तो आपको ये पता चलेगा, आप उसके अगर उसके एतबार से नहीं आते हो, आप उनकी जो रिक्वायरमेंट्स के एतबार से नहीं आते हो, तो बोर्ड जो है वो एक डिसीजन लेगा और वो फाइनल डिसीजन बोर्ड के ही आ, आ, साथ होगा। और यहाँ पे कहा जाता है the candidature will be cancelled. अगर आपके पास वो रिक्वायरमेंट्स नहीं है एलिजिबिलिटी से एलिजिबिलिटी से रिलेटेड, तो आपका जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल किया जाएगा। यहाँ पे एक और चीज़ सामने निकल के आती है, यहाँ पे अगर आपने इस चीज़ को अगर देखा होगा, आपने यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है copies of supporting documents will be sought at the time of document verification. इसका मतलब जब आपने एग्ज़ाम दिया, आपका जो भी कैंडिडेचर है, हर एक का कैंडिडेचर, चाहे वो ग्रेजुएट हो, नॉन ग्रेजुएट हो, कोई भी क्वालिफिकेशन हो, उनका जो कैंडिडेचर है वो किया जाएगा accept as a provisional, provisional किया जाएगा। और जब मांगा जाएगा तो यानी Document Verification के लिए हर एक को बुलाया जा सकता है। Copies of supporting documents will be sought at the time of document verification, यानी आपको कॉपीज़ मांगी जाएंगी, आपकी तरफ से कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगी जाएंगी और वो डॉक्यूमेंट्स जब वो अच्छी तरह से उसकी ऊपर सिक्योरिटी करेंगे और वहाँ पे जाके आपको वो बताते हैं कि आप एलिजिबल हो या नहीं हो, तब तक जो है वो यहाँ पे ये नतीजा निकलता है कि जब हम देख लेते हैं इस चीज़ को कि जब shortlist किया जाएगा तो shortlist में हर कोई आ सकता है जिन्होंने एग्जामिनेशन दिया है। यहाँ पे इसीलिए कहा गया the board will not take detailed scrutiny of applications for the eligibility and other aspects at the time of written examination and the candidature will be accepted provisionally. और प्रोविजनली एक्सेप्ट किया जाएगा, कोई भी सिक्योरिटी नहीं होगी एग्जामिनेशन के दौरान। और सिक्योरिटी कब होगी? सिक्योरिटी होगी copies of supporting documents will be sought at the time of document verification, और Document Verification के दौरान ही सिक्योरिटी स्टार्ट होगी। और यही है आप, आपका सवाल।